सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब लोग? I hope you are doing well. So guys, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपके साथ भी ऐसा होता है, आप Instagram को यूज़ कर रहे हो, Instagram को यूज़ करते करते आपको 10 मिनट, 20 मिनट या आधा घंटा हो जाता है और आपको नोटिफिकेशन उसी टाइम आ जाती है कि आपका जो है 100% डाटा यूज़ हो चुका है। यह किस वजह से होता है पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आपने ध्यान से देखना है और इसी वीडियो में आपको एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिसको आप अप्लाई कर लोगे सेम टू सेम, तो उसकी हेल्प से होने क्या वाला है, आप Instagram को पूरा दिन भर भी यूज़ करोगे तब भी आपका जो डाटा ख़त्म नहीं होने वाला है। चाहे आपके पास एक जी बी हो या डेढ़ जी बी हो, वो भी ख़त्म नहीं होगा। अगर आप पूरा दिन भर भी Instagram को यूज़ करोगे तब भी आपका डाटा जो है बच जाएगा। सो गाइज, वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है आप सभी के लिए, इसलिए आपने वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच करना है और जो मैं आप, आपको स्टेप बताऊंगा उसको सेम टू सेम अप्लाई करना है। तो गाइज, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर क्या रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड साथ ही में बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर दो ताकि जब भी न्यू वीडियो आए तो उसकी जो नोटिफिकेशन होगी सबसे पहले आप तक पहुंचे। So guys, without any wasting time video को करते हैं हम स्टार्ट। तो गाइज, हम आ चुके हैं स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले आपने Instagram को कर लेना है ओपन। जैसे Instagram को ओपन करेंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। आपने अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया तो जल्दी से मुझे Instagram के ऊपर फॉलो कर दो। यहाँ पर भी मैं काफ़ी अच्छी अच्छी tips and tricks की वीडियो डालता रहता हूँ Instagram की। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने चले जाना है यहाँ प्रोफाइल में। आपको लेफ्ट साइड में देखने को मिलेगा प्रोफाइल। जैसा आप प्रोफाइल के बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपने यहाँ पर थ्री लेयर के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री लेयर के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपने चले जाना है सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में चले जाओगे नेक्स्ट आपने क्लिक कर देना है अकाउंट में। जैसे आप अकाउंट के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारी सेटिंग देखने को मिलेगी। आपने यहाँ पर स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर आपने देखना है आपको यहाँ पर सेलुलर डाटा कहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपने सेलेक्ट कर देना है सेलुलर डाटा सेटिंग को। जैसे आप इसके ऊपर आ जाओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा data saver. Data saver से होता क्या, आपकी जो Instagram की रील्स की क्वालिटी होगी वो कम होगी और आपका जो इंटरनेट है वो ज़्यादा यूज़ नहीं होगा इससे। तो आपने इसको कर देना है ऑन। जैसा आप इसको ओपन कर दोगे तो इसकी हेल्प से होने क्या वाला है, आप Instagram को कितना भी यूज़ कर लोगे पर आपके जो है डाटा ज़्यादा ख़त्म नहीं होने वाला है। एक जी बी होगा या फिर डेढ़ जी बी होगा, आपका पूरा दिन भर चलने वाला है इस सेटिंग को अप्लाई करने के बाद। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको मीडिया अपलोड क्वालिटी देखने को मिलेगा। आपने इसको इसके साथ कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है। अगर आप इसको भी ओपन कर देते हो तो इसके बाद होगा क्या, जैसे आप कोई भी रील अपलोड करोगे Instagram के ऊपर तो उसकी जो क्वालिटी होगी वो अच्छी नहीं रहेगी, इसलिए आपने इसको ऑफ ही रख देना है। जैसे आप इसको ऑफ रख दोगे तो आप कोई भी रील अपलोड करोगे तो आपकी जो रील है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में अपलोड होगी। बस आपने इसको इस सेटिंग को ऑन कर देना है डाटा सेवर को। जैसे आप डाटा सेवर को ऑन करोगे तो आप रील के ऊपर चले जाओगे तो आप पूरा दिन भर भी रील्स को वॉच करते रहोगे तो आपका जो है डाटा यूज़ नहीं होगा पूरा hundred percent. So guys I hope आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही है। एंड अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड साथ ही में मुझे Instagram के ऊपर फॉलो कर दो। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।